मुझे भी डर लगता है, भूत से नहीं, आत्माओं से नहीं, इकोनॉमी से। हर किसी की कुछ ना कुछ कमज़ोरी होती है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की और इंग्लिश जो है वो आपकी कमज़ोरी है, तो आज इसका एक सोल्यूशन हम लोग देखने वाले हैं। इंग्लिश सिर्फ एक लैंग्वेज है और ऐसा नहीं है कि आपने बचपन से नहीं पढ़ी तो आप इस टाइम पर इस एज में नहीं सीख सकते हैं, या ऐसा भी नहीं है कि आपको उसमें मास्टर बनना है तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी आनी चाहिए। हमारा मेन एम होता है एग्ज़ाम में सेलेक्ट होना, तो जो सब्जेक्ट जितना रिक्वायर्ड है, जितना पढ़ना चाहिए, हमें उतना ही पढ़ना चाहिए और उसको दिल पे बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। तो आज इंग्लिश के एक बुक का हम लोग रिव्यू करने वाले हैं। कौन सी बुक है? वो है एस पी बख्शी की ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश की बुक। तो ये देख सकते हैं आप लोग। और अलग-अलग वीडियोस में, अलग-अलग जगह पर, अलग-अलग टीचर्स को मैंने सेम ही बुक रिकमेंड करते हुए देखा, अनलेस उनकी खुद की कोई बुक नहीं आ रही हो मार्केट में। तो ये जो बुक है अरिहंत पब्लिकेशन की, ट्रस्ट मी, अब तक की जितनी भी बुक्स मैंने देखी है उसमें सबसे बेस्ट है अरिहंत की बुक्स में, क्योंकि अरिहंत पब्लिकेशन की बहुत सारी किताबों में बहुत सारी गलतियाँ होती है, लेकिन ये जो बुक है it's one of the best book. और अगर आप इसको अमेज़न पे चेक करेंगे तो 2021 वाला ये एडिशन है और आपको रिव्यूज़ जो है वो भी बहुत पॉजिटिव मिलने वाले हैं। तो क्या करना है आपको, पहले तो ये वीडियो पूरा देखना है और आपके कुछ सजेशंस जो है वो भी आप कमेंट बॉक्स बॉक्स में लिख सकते हैं, और नहीं तो आपकी मर्ज़ी भाई। चलिए रिव्यू देखते हैं हम लोग। तो सबसे पहले बता दूं मैं, ये जो बुक है इसके अपीयरेंस को अगर हम देखें तो नॉर्मल सा कवर है, ऐसा नहीं कि बहुत एक्सीलेंट है, ऐसा भी नहीं कि बहुत बुरा है, बट ठीक है, काम चल जाएगा, पढ़ना ही तो है हमें। और दूसरी चीज़, पेज जो है ना ये भी ओके ओके है, बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है और ऐसा भी नहीं कि बहुत बुरे हो, लेकिन ठीक है, ठीक ठाक है, आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं। फिर इसके बाद इसके प्राइस की बात करें तो 375 इसका प्रिंट रेट है और अभी दो सौ चौबीस रुपये की आपको अमेज़ोन में मिल जाएगी। लेकिन अगर आप इसको किसी स्टोर से परचेस करते हैं तो वो आपको और भी कम प्राइस में मिल सकती है, बाकी आपकी मर्ज़ी। फिर इसके बाद देखिए हमें कवर जो है वो भी ठीक है, लेकिन फॉन्ट साइज़ की बात करें कि क्या आप इसको रीड कर सकते हैं इजीली, तो फॉन्ट साइज़ जो है ना वो भी ठीक ठाक है, बहुत बड़ा मतलब अच्छा नहीं बोल सकती कि एकदम परफेक्ट है, लेकिन हाँ ऐसा है कि आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, ठीक है। और दूसरी बात क्या है इस बुक में, क्या इसमें ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश लिखा है तो सिर्फ ऑब्जेक्टिव है? नहीं, जितने भी टॉपिक अलग-अलग एग्जाम्स में इंग्लिश में पूछे जाते हैं उन सारे टॉपिक्स को पहले डिस्क्राइब किया गया है, अगर कहीं फॉर्मूला है तो वो बताया गया है। उसके बाद इसमें जो प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस सेट्स मतलब आपके टेस्ट लेने के लिए भी और आप अपना टेस्ट ले सके उसके लिए भी आपको उसमें सेट्स मिलते हैं। प्लस जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, जो अलग-अलग एग्जाम्स में इंग्लिश में पूछे गए हैं, वो सारे के सारे ही इसमें इंक्लूड किए गए हैं। तो जनरल इंग्लिश के लिए अगर आप खरीदना चाहते हैं तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। आगे हम लोग और डिटेल में देखेंगे कि इसके अंदर क्या-क्या है। और एक चीज़ मैं बता दूं कि आजकल क्या होता है कि आप जैसे कुछ चीज़ें होती है जैसे कि नरेशन हो गया, जैसे वॉइस हो गया, ये चीज़ें ऐसा है कि फॉर्मूला पर चलती है कि ये फिक्स रहेगा आपके लिए। आप किसी भी टाइप का क्वेश्चन जो है एक बार आपने अच्छे से इसको पढ़ लिया है, अगर आपके, आपको फॉर्मूला पता है तो आप इस टाइप के क्वेश्चन ईजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। और वहीं अगर हम बात करें कुछ topics like idioms and phrases वाला, तो उसमें क्या होता है कि जो रिसेंटली पूछे गए क्वेश्चंस है वो तो आपको पढ़ने ही होते हैं, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं वो पढ़ने होते हैं, लेकिन उसके अलावा ऐसा होता है कि मतलब सागर है वो, कितना आप पानी निकाल सकते हो उससे, तो उसी तरीके की बात है। तो वैसे ही एंटोनिम सिनोनिम वगैरह बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, उसमें आप नहीं अंदाज़ा लगा सकते कि कहाँ से क्या पूछ लिया जाएगा। उसके लिए तो आपको डेली प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, न्यूज़पेपर पढ़ना, आर्टिकल्स पढ़ना या फिर कोई बुक रीड करना, तो इस टाइप की चीज़ें करने की ज़रूरत होती है जो कुछ चीज़ों में हेल्प करती है। रेस्ट जो आपके टेंस वगैरह है, क्लोज टेस्ट, उसमें भी आप काफ़ी कर सकते हैं। स्पॉटिंग एरर को किस तरीके से सॉल्व करना है वो भी इस बुक में अच्छे से बताया गया है। और साथ ही narration, synthesis, transformation, punctuation, spelling rules क्या होते हैं वो इसमें बताए गए हैं। और साथ ही मॉडल्स वगैरह, voice, clause analysis, question tags वगैरह, non finite verbs, verbs, articles, noun, pronoun, सारी चीज़ें इंग्लिश में जो जो किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है वो सारी चीज़ें इस बुक में आपको मिल जाएगी। तो आगे हम लोग देखते हैं बुक के अंदर झांक कर थोड़ा सा, ताकि आपको आइडिया हो जाए। और अगर आप इस बुक को ऑर्डर करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगी और साथ ही कमेंट में भी आपको मैं दे दूंगी। और अगर आपकी कुछ रिक्वायरमेंट है, अगर आप किसी बुक का रिव्यू चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं क्या है इस बुक के अंदर। तो ये है हमारी बुक ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश, जो कि आपके different exam C D S, N D A, S S C, banking, H M, M C A, B Ed entrance और बहुत सारे एग्जाम्स के काम आने वाली है। और रिसेंटली बहुत सारी वैकेंसीज भी आ रही है जिसमें कि इंग्लिश एक सब्जेक्ट है। और आज इसमें हमको क्या-क्या मिलता है, प्राइस तो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ आप लोगों को। और कंटेंट की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंटेंट जो है यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। फाउंडेशन मॉडल में आपको function of tense, voice model वगैरह मिलते हैं। फिर उसके बाद आपको मिलता है kinds of sentence and clauses, clause analysis, question tags, non finite verbs, verbs, articles, nouns, pronoun, adjective, adverb, preposition, phrasal verbs, idioms and phrases, और साथ ही spotting errors, sentence improvement, selecting the correct sentence, और पैरानिम्स और homonyms, one word substitution, word with meaning, synonym and antonyms, foreign words and expressions and sentence completion और क्लोज टेस्ट, साथ ही sequence the sentence, objective comprehension, और लास्ट पार्ट में प्रैक्टिकल ग्रामर में आपको मिलता है narration, synthesis, transformation, punctuation, spelling rules और कंट्रैक्शंस।
तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती है। कैसे दिया गया है इसमें कंटेंट वो देख लेते हैं एक बार। तो पहले आपको डिस्क्राइब किया गया है सारी चीज़ें जो है, हर टॉपिक पहले डिस्क्राइब किया गया है, फिर उसके बाद आपको वर्कबुक एक्सरसाइज मिलती है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पढ़ने के बाद क्या आपको समझ में आया तो यहाँ पे आप एनालाइज कर सकते हैं और ये यहाँ पर देख सकते हैं। फिर उसके बाद आपको समझाया गया है और फिर उसके बाद वर्कबुक एक्सरसाइज मिलती है। तो इस तरीके से पोर्शन में आपको समझाया गया है और काफ़ी सारी वर्कबुक एक्सरसाइज भी मिलती है। और उसके बाद आपको जो एग्ज़ाम प्रैक्टिस है वो भी बहुत सारे मिलते हैं, ठीक है। एग्ज़ाम प्रैक्टिस के क्वेश्चंस जो है वो भी बहुत सारे मिलते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये रिवीजन एक्सरसाइज है, ठीक है, रिवीजन है ये, और ये एग्ज़ाम प्रैक्टिस है जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं। तो ऐसे ही सारे टॉपिक जो है इसमें डिस्कस किए गए हैं। मेरे हिसाब से अगर आपकी इंग्लिश बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है या फिर भी आप तैयारी कर रहे हैं, अच्छी है फिर भी, तब भी आपको बहुत काम आएगी, क्योंकि इसकी लैंग्वेज मुझे बहुत अच्छी लगी, काफ़ी ईजी लैंग्वेज है, कंटेंट काफ़ी सारा है इसमें, क्वेश्चंस के जो सैम्पल आपको मिलते हैं वो भी बहुत सारे हैं जो कि आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होंगे। तो ट्रस्ट मी, एक अच्छी बुक है। और अरिहंत की जैसा रिकॉर्ड रहा है, बहुत एरर्स होती है अरिहंत की किताबों में, लेकिन इस बुक में मुझे एरर्स नहीं दिखे हैं सो फार। हो भी सकता है क्योंकि मैं खुद भी परफेक्ट नहीं हूँ, हो सकता है एरर्स हो मुझे ना दिखे हो, लेकिन एक अच्छी बुक है, थोड़े बहुत एरर्स जो है उससे उसको हम एक्सेप्ट कर सकते हैं अगर बुक अच्छी हो तो। So that's it. So thank you for watching the video. मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में एक नए बुक के साथ। और अगर आपकी कुछ क्वेरीज है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। आपकी एग्ज़ाम रिलेटेड क्वेरीज जिनका आंसर मुझे पता होगा मैं ज़रूर आंसर करूँगी।